हेई वेल्कम बैक टो और चैनल इन टूदेज वीडियो आई विल टेल यू हाव तो स्टॉक कॉल रेकोडिंग एनॉस्मेंट जब गोगल डायलर में कॉल रेकोडिंग स्टार्ट करते हैं तब सामने वालों को एक नोटिफिकेशन भेज देते हैं कि एक कॉल रेकोड किये जा अब प्रिंश्टल गोगल डायलर रहते हैं इसका पूराना जो सिस्टेम फोन डायला था उसमें ना तो कोई रेकोड एनॉस्मेंट था आटोमेटिक को रेकोड हो जाते हैं किसी को ब्लॉग किया तो उसका ब्लॉग नोडिफिकेशन भी दिखाई देगा इस तरका कहीं से पूराना जो सिस्टेम फोन डाला था उसमें मिलते थे आपके लिए हम उसका एपिके फाइल जुगर किया है डिस्क्रिशन पर उसका डाउनलोड लिंक दिया हुआ है आप जाके डाउनलोड कर लेना अगर फोन डैलर आपके फोन में इंस्टल हो जाते हैं तो आप सभी फी पहले गोगल प्ले स्टुर से एक एप्लीकेशन इंस्ट्ल करेंगे फिर उस एप्लीकेशन से रेकोरिट एमियोंसमेंट बाइप्स खरके उस एप्लीकेशन को या निस्ट्लL कर देंगे तक यह अपना प्राइवेसिस सेप रहें दोस्तों आप हमारे डेस्क्रिशन पर दिया गया लिंक से सेकेंड प्लेश्टीर और अप्लिकेशन डाउनलोड का लीजिए अप्लिकेशन डाउनलोड करने के बाद फोन सेडिंस में जाना होगा सेडिंग्स ओपेन करके यहाँ सर्च किजिए स्पीच आप इस इंस्ट्रक्शन पर क्लिक करते ही सिधा टेक्स्टूस्पीश सेडिंग्स में चल्ले जाएँगे या तो phone settings open करने के बाद scroll करते हुए नीचे नीचे आईए इसके बाद additional settings next accessibility इसके बाद vision vision option के अंदर text to speech settings देखने को मिल जाएगा यहाँ पे preferred engine by default speech service पर गोगल सेट रहाएगा तो इसे change करके TTS LEX से select करना होगा एक security notification सो करेगा कि ए application आप personal data, credit card number, password बागरा collect कर सकते है लेकिन मैं आपको बात दूँ कि इस application के साथ कोई भी internet connectivity नहीं होता है इसलिए data collect करना तो दूर की बात है वैसे तो announcement बंद करने के बाद इस application को आप uninstall भी कर सकते हैं दोस्तो preferred engine set करने के बाद एक most important settings phone डालाई का data clear करना पड़ेगा यह home page पर Google डालाई के उपर long press करके app info में जाना है इसके बाद storage usage पर tap करके phone डालाई का start data clear कर दीजिए दोस्तो recording announcement का band watch गया है इसके बाद जब भी हम किसी को call करेंगे तो एक बाल एक बर call connect होने से पहले notification भेजेगा कि this call is being recorded फिर अब जितना बढ़ चाहे बिना announcement के call record कर सकते हैं और एक इसको पाता भी नहीं चलेगा जब तक Google डालर में इस bug fix नहीं होता है तब तक आप मज़ा ले सकते हो दोस्तो announcement notification तो बंदो चुका है अब speech settings में याके speech service वे Google set कीजिए और play store में जाके TTS LEXS application को uninstall कर दीजिए दोस्तो जब तक आप Google phone डालर में सबी data को दूबरा डिलिना ही करेंगे तब तक announcement notification बंद रहेगा तो इस चीज़का आप ध्यान रखिए तो दोस्तो उम्मिद करते हो कि ए वीडियो आपके लिए बहुत helpful था तो इस वीडियो को लाइक करके होना चैनल सबसेब करना ना भूलें